नमस्कार, हिंदी साहित्य के महत्वपूर्ण प्रश्नों के रिवीजन सीरीज भाग 6 में आप सभी का स्वागत है। आज 25 प्रश्नों का क्विक रिवीजन करेंगे। तो आइए देखते हैं पहला प्रश्न, महामाया, भटनी और निपुणिका जैसे अमर स्त्री चरित्र हजारी प्रसाद द्विवेदी के किस उपन्यास में है? तो इसका उत्तर है बाणभट्ट की आत्मकथा। दूसरा सवाल लेते हैं, सन्यासी और सुंदरी जैसे पात्रों के उत्कृष्ट चित्रांकन के लिए उल्लेखनीय उपन्यास को किसने लिखा है? तो इसका उत्तर है यादवेंद्र शर्मा चंद्र। तीसरा सवाल है, मिथिलांचल की संस्कृति का सजीव चित्रण करने वाले उपन्यास मैला आंचल और प्रति परिकथा का लेखक कौन है? तो इसका उत्तर होगा फणीश्वर नाथ रेणु। चौथा सवाल लेते हैं, नदी फिर बह चली किसका चर्चित आंचलिक उपन्यास है? यह हिमांशु श्रीवास्तव का उपन्यास है। पांचवा सवाल, समलैंगिक यौन संबंधों में लिप्त स्त्रियों की कहानी कहने वाला और अपनी कथा एवं शैली की दृष्टि से चौंकाने वाला मछली मरी हुई उपन्यास किसका है? तो इस उपन्यास के लेखक हैं राजकमल चौधरी। आइए अगला सवाल देखते हैं, छठा सवाल, डाक बंगला और एक सड़क 57 गलियां जैसे मनुष्य के अस्तित्व को सामाजिक और पारिवारिक संदर्भों में परिभाषित करने वाले उपन्यासों का लेखक कौन है? तो इसका उत्तर होगा कमलेश्वर। अगला सवाल देखते हैं, अविवाहित अकेली पड़ गई औरत के मानसिक और लैंगिक संघर्ष को व्यक्त करने वाला 55 खंभे लाल दीवारें किसने लिखा है? तो इसका उत्तर होगा उषा प्रियवंदा। अगला सवाल देखते हैं, 8 नंबर, एक कस्बे के बहाने से भारतीय सरकारी तंत्र राजनीतिक व्यवस्था में व्याप्त बहुस्तरीय भ्रष्टाचार की परतें उधेड़ने वाला चर्चित व्यंग्य उपन्यास राग दरबारी का लेखक कौन है? तो इस उपन्यास के लेखक हैं श्रीलाल शुक्ल। अगला सवाल लेते हैं, 9वां सवाल, यहाँ से वहाँ अज्ञातवास तथा आदमी का जहर किसके उपन्यास हैं? तो इसके भी उपन्यासकार हैं श्रीलाल शुक्ल। ये सब श्रीलाल शुक्ल द्वारा लिखी गई हैं। आइए अगला सवाल देखते हैं, 10वां सवाल, कुरु कुरु स्वाहा एवं कसप के उपन्यासकार कौन है? तो इसका उत्तर होगा मनोहर श्याम जोशी। 11वां सवाल, कृष्ण सोबती के किस उपन्यास में केंद्रीय पात्र रक्तिका की काम अतृप्तियों का बखान है? तो इसका उत्तर होगा सूरजमुखी अंधेरे के। आइए 12वां सवाल देखते हैं। महाभोज हूँ आपका बंटी किसके उपन्यास हैं? तो ये मन्नू भंडारी जी का उपन्यास है। 13वां सवाल लेते हैं। किस कालजयी उपन्यास में अमृतलाल नागर ने शहरी दलित जीवन की मुश्किलों का चित्रण किया है? तो इसका उत्तर होगा नचयो बहुत गोपाल। 14वां सवाल लेते हैं। पंजाब के ग्रामीण दलित समाज की समस्याओं पर गंभीरता एवं सहानुभूति से यथार्थ चित्रण करने वाले जगदीश चंद्र के उपन्यास का शीर्षक क्या है? तो इसका उत्तर होगा धरती धन न अपना। 15वां सवाल है, बंटवारे के दौरान सांप्रदायिक मार काट का दिल दहला देने वाला वर्णन भीष्म साहनी ने किस उपन्यास में किया है? तो इसका उत्तर होगा तमस। अगला सवाल 16वां सवाल लेते हैं। आधुनिक हिंदी साहित्य का प्रारंभ कब से माना गया है? तो इसका उत्तर होगा संवत 1900 से। आधुनिक हिंदी साहित्य का प्रारंभ संवत 1900 से। अगला सवाल 17वां सवाल लेते हैं। रामचरितमानस की रचना कब प्रारंभ मानी जाती है? तो इसका उत्तर होगा संवत 1631। 18वां सवाल, भारतीय काव्य शास्त्र में साहित्य के कितने रस पूर्व से मान्य है? तो इसका उत्तर होगा 9। 19वां सवाल, भक्ति और वात्सल्य को रसों में जोड़ देने से अब साहित्य में रसों की संख्या कितनी हो जाती है? तो इसका उत्तर होगा 11। कौन कौन सा? श्रृंगार रस, हास्य रस, रौद्र रस, करुण रस, वीर रस, अद्भुत रस, विभत्स रस, भयानक रस, शांत रस, वात्सल्य रस और भक्ति रस। अगला सवाल लेते हैं, 20वां सवाल लेते हैं। करुण रस का अस्थायी भाव क्या है? तो करुण रस का स्थायी भाव शोक है। अगला सवाल, रौद्र रस का अस्थायी भाव क्या है? रौद्र रस का स्थायी भाव क्रोध है। 22वां सवाल, भरत मुनि के नाट्यशास्त्र के अनुसार अस्थायी भावों की कुल संख्या कितनी है? तो इसका उत्तर होगा 8।
अगला सवाल, काव्य शास्त्र में संचारी या व्यभिचारी भावों की कुल संख्या कितनी मानी गई है? तो इसका उत्तर होगा 33, 33। अगला सवाल, श्रीलाल शुक्ल को साहित्य अकादमी पुरस्कार किस रचना पर मिला? तो इसका उत्तर होगा राग दरबारी। 25वां सवाल, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बिहारी सतसई के किस पक्ष का उपहास किया है? तो इसका उत्तर होगा भक्ति भाव का। तो आज इतना ही।